हेलो दोस्तों, मेरी सैनल फैक्टरी में आप लोगों को स्वागत करती हूँ मेरी सैनल में कोई ने वीवर्स है तो सैनल को सब्सक्राइब कर ले और अंग्ट तक वीडियो को जरू देखे एडिड़स हर साल सार सो मलियन जोडी जूते बनाते है इतने सारे शूज मनुफेक्टरिंग के लिए बहुत सारे रिसोर्सेस की जरूरत होते है लेकिन लगातार नई समगरी बनाना एंवर्मेंट के लिए अच्छे नहीं है इसलिए एडिड़स एक अलग सोर्स की और रुख कर रहे है एक्सपर्ट्स का अनुमान है कि 30 साल में हमारे महासागरों में मचलियों से ज़्यादा प्लास्टिक होंगे ये सब पॉलुशन, मराइन लाइफ और हुमन्स दोनों के लिए ही बहुत हार्फुल है इसलिए एडिड़स उस प्लास्टिक में से कुछ को ओशिंस में पहुचने से पहले रोकने की कोशिश कर रहे है 2015 में एडिड़स ने ओशिंस के लिए एंवर्मेंटल और्गनाजिशन पार्ली के साथ भागिदारी से मराइन पॉलुशन को स्पॉर्ट सुएर में बदलने की 2019 में एडिड़स को 11 मिलियन पेर्शूस बनाने की उमीद थी ये 2018 की तुलना में दुगने से अधिक है ये सब प्लास्टिक पार्ले और उसके पार्टनर्स माल्डिव्स जैसे कॉस्टियल एरिया से कलेक्ट करते है और सब को एडिड़स प्रोसेसिंग प्लांट में भेज दिया जाता है ये processing plant, waste plastics को crush, wash और waste को dehydrate करते हैं और रह जाते हैं छोटे plastic flex, ये flex को heated, dried और ठंदा करके small resins pellets में काब दिया जाता है एडिरस इन pellets को melt करके filament बनाते हैं जिससे spun करके एक polyester yarn firm करते हैं जिससे ocean plastic बोलते हैं एडिरस ocean plastic को shoes के upper purse और jerseys बनाने के लिए use करते हैं एडिरस का goal है virgin polyester को recycled polyester में recycle करने को 2024 तफ एडिरस एक 100% recyclable shoes भी develop कर रहे हैं जिससे future craft look कहते हैं ये shoes remade कर सकते हैं क्यूंकि इससे return करके एक brand new pair बना सकते हैं इससे तोर के तो दोस्तों आज के ये जानकारी कैसा लगा comment box में comment कर दीजे और मेरे videos को like share करना मत भूलिए और ऐसी ही नई video में जल ही मिलते हैं और तब तक के लिए stay safe and stay healthy